हेलो एवरीवन, जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को and welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले एक बहुत ही अलग और स्पेशल और एकदम नई रेसिपी होने वाली है, जो कि हम बनाएंगे सरसों के साग से। Sarson ki bhaji तो सबने बहुत खाई होगी और अलग अलग तरीके से खाई होगी, बट क्या कभी आपने ना sarson ka dosa ट्राई किया? अगर नहीं खाया है ना तो सो प्लीज़ ना आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, आप लोग ज़रूर एक बार बनाकर देखिएगा, खाकर देखिएगा। इतनी ज़्यादा टेस्टी और इतनी ज़्यादा अच्छा लगता है ना, बार बार रोज़ रोज़ ना बस यही बनाकर ना खाने पे मजबूर हो जाएंगे आप लोग। तो इसके लिए यहाँ पे करना क्या है ना, हमने सरसों का जो साग होता है ना वो ले लेना है। उसमें ध्यान रखना डंठल बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और डंठल थोड़ा बहुत चलेगा, अगर बहुत ज़्यादा है तो वो निकाल लेना है। और पतीले में जो है पानी गर्म कर लेंगे। सरसों के साग को बहुत अच्छे से धो लेना है पहले। पतीले में पानी गर्म कर लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल के सरसों का साग जो है हम अच्छे से उसमें बॉईल कर लेना है, उसमें डाल देना है। उसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ दो आंवलों का, दो आंवले लेना है। मैंने यहाँ पर आंवले जो है कट कर लिए हैं। कट करके डालेंगे तो ये, ये जो है बहुत अच्छे से स्टीम हो जाएगा ये, तो इसीलिए। और यहाँ पर डालना है एक हरी मिर्ची। मैं यहाँ पर सिर्फ एक हरी मिर्ची डाल सक डाल रही हूँ। अगर आप लोग को dosa जो है ज़्यादा तीखा करना है तो आप लोग जो है हरी मिर्ची की क्वांटिटी यहाँ पर बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है। तो बस इतना ही डाल के इनको ना बहुत अच्छे से ढक के जो है थोड़ा सा ना धीमे आंच पे ना बॉईल होने देना, क्योंकि पता ही है Sarson ki bhaji जो है वो जल्दी पकती नहीं है और मतलब जल्दी बॉईल नहीं होता है ना। तो इसको जो है थोड़ा सा तीन से चार मिनट लगेगा बॉईल होने के लिए, बॉईल हो जाने देना है। फिर इसको छान लेना है, इसका जो है पूरा पानी वो निकल जाना चाहिए, ठंडा कर लेना है इसको। तो आप लोग छन्नी वन्नी की मदद ले सकते हैं इसको छानने उनने के लिए, ठीक है। तो इसको निकाल के रख देना है ठंडा होने के लिए। फिर एक लेना है मिक्सर का पॉट लेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच बारीक वाली सूजी, एक चम्मच ragi का आटा। अगर आपके पास ragi का आटा नहीं है तो आप लोग यहाँ पे ज्वार का आटा, बाजरे का आटा, मक्के का आटा या फिर चावल का आटा भी आप लोग यहाँ पर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच, सारा माप जो है एक ही चम्मच से रखना है। एक चम्मच रवा, एक चम्मच ragi का आटा और दो चम्मच यहाँ पर बेसन का मैंने यूज़ किया है। और इसमें डाल देना है थोड़ा सा स्वादानुसार नमक न, और पानी डाल के इसको जो है हम यहाँ पर पीस लेंगे। ज़्यादा इसमें कुछ डालने की जो है ज़रूरत नहीं लग रही है, है ना। तो इसको जो है एक अच्छा पतला सा, जैसे कि हम लोग dosa वगैरह बनाते हैं तो उसका जो घोल रहता है ना, तो वैसा ही करना है। तो इसलिए पीसते टाइम जो है ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे। ध्यान रखना है कि थोड़े से, मतलब बहुत ही कम से कम पानी में जो है आप लोग इसको पीस पाएँ। फिर उसी मिक्सर के पॉट में जो हमारा सरसों था, जो हमने उबाल के रखा था sarson bhaji, और वो सब भी उसमें डाल के जो है पानी डाल के अच्छे से पीस लेंगे। पतला सा एक थोड़ा पेस्ट बना लेंगे और इसमें ही जो है मिक्स कर देना है।
और और इसमें कुछ भी नहीं डालना है, अच्छे से मिक्स करने, मिक्स कर देंगे। और इसको जो है ना आप लोग ना दस मिनट के लिए ना थोड़ा सा रेस्ट पे छोड़ देंगे, क्योंकि हमने इसमें आंवला डाला है ना खट्टेपन के लिए। अगर आप लोग के पास आंवला नहीं है तो आप लोग ना है ना थोड़ा सा खट्टी दही का भी यूज़ कर सकते करना क्या है ना, दस से पंद्रह मिनट तक जो है वेस्ट करना है, वो अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा तो इजीली जो है ये बन जाएगा। आपको सोडा वोडा मिलाने की कोई भी ज़रूरत नहीं लगेगी यहाँ पर। तो dosa पैन जो होता है उसमें ईजीली ना आप लोग देख रहे हैं, बिना dosa मिलाए भी जो है आप लोग इसको बना सकते हैं। बस फर्मेंट ये जो है ये फर्मेंट हो जाना चाहिए। तो फर्मेंट होने के लिए मैंने यहाँ पर जो है आंवले का यूज़ किया है। आप लोग चाहे दही का भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोग ये प्लेन dosa भी जो है ऐसा बना सकते हैं। dosa कैसे बनाया जाता है तो सबको पता ही है। इसका घोल जो है, डोसे का घोल जैसे हमारा होता है ना वैसे ही रखना है, ठीक है। मैं यहाँ पर आप लोगों को दो, दो तरीके का बता रही हूँ। एक तो आप लोग जो है ऐसा प्लेन बना सकते हो चटनी के साथ, पीनट की चटनी के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ, कोकोनट की चटनी के साथ आप लोग इस प्लेन वाले डोसे को खा सकते हैं, ठीक है। बट मैं यहाँ पर एक तरीका और बताऊँगी आप लोगों को जिसके ना चटनी चुटनी खाने की जो है वह कोई भी ज़रूरत नहीं लगेगी और इतना ज़्यादा अच्छा लगेगा और बच्चे इसको जो है मांग मांग के खाने वाले हैं, बड़े से लेके छोटे तक सब इसको खाएंगे। तो करना क्या है, dosa जैसे हम लोग फैलाते हैं नॉर्मली dosa पैन में वैसे फैला लेना है, इसमें डालना है। आप लोग यहाँ पर शेजवान चटनी का यूज़ कर सकते हैं या फिर पिज़्ज़ा एंड पास्ता सॉस का भी यहाँ पर यूज़ करेंगे और मायोनी का, ठीक है। तो ये दोनों डाल के इसको जो है बहुत अच्छे से फैला लेना है। अगर थोड़ा तीखा करना है तो आप लोग ना शेजवान चटनी का यूज़ करें, तो pizza and pasta sauce best है। और फिर मैंने यहाँ पे पेरी पेरी मसाले का यूज़ किया है थोड़ा सा इसको चटपटा बनाने के लिए। अगर आप लोग के पास पेरी पेरी मसाला नहीं है तो जो मसाला है मैजिक होता है मैगी का, तो वो आप यहाँ पर थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं डालने के लिए। अगर पेरी पेरी है तो बेस्ट है। फिर इसमें डाल देंगे थोड़े से प्याज, शिमला मिर्च, आप लोग इसमें पत्ता गोभी, कॉर्न, मटर, ये सब चीज़ों का जो है ना आप लोग यूज़ कर सकते हैं। वेजिटेबल आपको जो अच्छी लगती है आप लोग ये जो है ऊपर से डाल सकते हैं। मेरे पास जो वेजिटेबल अवेलेबल था वो मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। धनिया वनिया डाल देना है और चीज़ तो पता ही है, चीज़ जिसको अच्छा लगता है वो चीज़ डाले और जिसको चीज़ जो है वो पसंद नहीं है वो ना डाले, लेकिन जिसको पसंद है ना वो भर भर के इसमें चीज़ डाल के इंजॉय कर सकते हैं। आप लोग खा सकते हैं, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। Sarson bhaji जो होती है ना वो बच्चा लोग को पसंद नहीं आती, लेकिन अगर आप लोग ऐसे बनाएंगे तो किसी को पता नहीं चलेगा कि ये sarson bhaji से हमने बनाया है। Sarson bhaji भी जो है sarson ka sag बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और आंवले भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो आप अपने बच्चों को जो है ये खिला सकते हैं। वो sarson ka sag और आंवला ऐसा खाना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप ऐसा बना के खिलाएंगे ना तो वो रोज़ रोज़ खाना पसंद करेंगे, मांगना पसंद करेंगे। बच्चे को पसंद भी आएगी और बच्चा का जो है थोड़ा सा बच्चा हेल्दी फूड भी खा पाएगा। वैसे नॉर्मली बच्चे जो है वो sarson ka sag नहीं खाते हैं, लेकिन आप लोग अगर ये बना के खिलाएंगे तो वो पक्का खाएंगे।
बना के देखिएगा आप लोग, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर करना क्या है ना, रोल कर लेना है। रोल करके जो है आप लोग इसको पीसेस में कट कर ले, तीन पीसेस या फिर दो पीसेस, मर्जी आपकी है। और इसको आप लोग सर्व कर सकते हैं गरम गरम। कोई भी चटनी वटनी का जो है यहाँ पर यूज़ मैंने इसमें नहीं किया है, नॉर्मली जैसे बनाते हैं वैसे बनाया है। सो आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, अच्छा लग रहा है, टेस्टी लग रहा है, मन ललचा रहा है, खाने का मन कर रहा है। सो प्लीज़ आप लोग ने एक बार ज़रूर बना कर देखिए। अभी मार्केट में सारी चीज़ें अवेलेबल है, हरी हरी सब्जियों का सीज़न आ गया है, तो आप लोग ये ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए, अपने बच्चे लोग को ज़रूर दीजिए। आप लोग अपने बच्चे लोग के लंच बॉक्स में भी इसको दे सकते हैं। तो चलिए उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। सो प्लीज़ अगर मेरी कोई भी एक वीडियो अच्छी लगती है ना, सो प्लीज़ करना है मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। ऐसे ही प्लेन और सिंपल सी रेसिपीज़ के लिए, बहुत ही प्लेन और सिंपल है, विंटर स्पेशल है, झटपट बन जाने वाली है, ना कोई वेट करना है, ना कोई बहुत ज़्यादा मसाले वसाले का यूज़ करना है, बहुत ही कम मसालों में और बहुत ही हेल्दी रेसिपी जो है तैयार हो जाएगी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।